नमस्कार दोस्तों, आर्ट ऑफ ट्रेडिंग की एक और लर्निंग वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों तीन चार दिन से मैं बिजी था, आज मैं फ्री हुआ तो शेर थोड़ा सा भूखा था, तो आज मुझे कुछ ना कुछ चाहिए था, क्योंकि चार दिन से मैंने कुछ भी यहाँ पे नहीं ट्रेड किया था, कुछ भी मुझे यहाँ पे मिला नहीं था, तो मुझे कुछ ना कुछ चाहिए था। तो आज एक बहुत अच्छा मूवमेंट मिला, मैं उस मूवमेंट के बारे में थोड़ी सी आपको डिस्कस करता हूँ, उसका ऑर्डर बुक दिखाता हूँ और चीज़ों को समझाता हूँ। पहले चीज़ों को समझिए, देखिए एक्सपीरियंस कब काम आता है। मैंने सुबह एक पोस्ट डाला था, उसमें मैंने लिखा था कि अगर बैंक निफ्टी forty two thousand eight thirty three के नीचे होल्ड करेगा तो ये नीचे की साइड में सात सौ छाछठ यानी ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ से साठ पॉइंट और गिर सकता है। और मैंने एक पोस्ट और डाला था कि छह सौ से सात सौ एक स्ट्रांग बाइक जोन है, लेकिन ये आठ सौ तैंतीस के पास थोड़ा सा आया, वहीं से वापस ही घूम गया, मतलब इसके नीचे कंटिन्यू ये ट्रेड ही नहीं किया आठ सौ तैंतीस के नीचे। वापस मैंने एक पोस्ट और डाला कि जब तक ये बयालीस हज़ार नौ सौ छाछठ के नीचे है तब तक ही वीक है। आप लोग जाके पोस्ट को देखिए, ध्यान से समझिए पोस्ट को। तो मैंने यहाँ पे डाला कि तब तक वीक है, मतलब इसके ऊपर जाएगा तो बैंक निफ्टी क्या होगा, वीक नहीं रहेगा इंट्राडे में। फिर मैंने एक पोस्ट डाला था, वहां पे लिखा था अगर बैंक निफ्टी तिरालीस हज़ार पचपन या तिरालीस हज़ार छाछठ का लेवल क्रॉस करेगा तो यहाँ पे एक मूवमेंट आएगी जो कि इसको लेके जाएगी तिरालीस हज़ार चार सौ चौवालीस के आसपास तक। ठीक है, एक अच्छी खासी मूवमेंट हमें मिलेगी। मुझे उम्मीद थी कि बैंक निफ्टी यहाँ से काफ़ी अच्छा मूव कर सकता है, क्योंकि कल भी हमने एक्सपायरी का दिन था, कल हमने तिरालीस हज़ार को क्रॉस नहीं किया। तो यहाँ पे क्या होगा, देखिए होता क्या है, सेलर का एक मूवमेंट बनता बन जाता है, सेलर को एक कॉन्फिडेंस आता है कि एक्सपायरी के दिन इस लेवल को ये तिरालीस हज़ार के ऊपर जाके कंटिन्यू ट्रेड नहीं किया और ऊपर से थोड़ा सा एक्सिस बैंक का रिजल्ट खराब आया तो ये नीचे आया। तो यहाँ पे क्या होगा, देखिए कल के कुछ लोग एक्टिव होंगे, एक्सपायरी का मतलब ये हो गया कि क्या होगा, नेक्स्ट पोजीशन बनी होगी, यानी फ्राइडे वाली पोजीशन में, यानी जो चार मार्च चार मई वाली जो पोजीशन है उसमें लोगों ने यहाँ पे राइटिंग करना स्टार्ट कर दिया होगा। और आज बैंक निफ्टी जब नीचे ही ओपन होकर वापस कंटिन्यू नीचे की तरफ आने लगा तो इनको कॉन्फिडेंस आ गया होगा कि इसके नीचे रहेगा तो ये एक मूवमेंट हमें देगा, या फिर ये क्या करेगा, छह सौ से आठ सौ के छह सौ से तिरालीस हज़ार बयालीस हज़ार नौ सौ के बीच में ट्रेड करेगा तो यहाँ पे उनको प्रॉफिट होगा। अब यहाँ पे बैंक निफ्टी नीचे थोड़ी देर आया, लेकिन जैसे ही वापस ही नौ सौ छाछठ के ऊपर टिकने लगा, यहाँ पे देखिए नौ सौ छाछठ के ऊपर ये टिकने लगा, तो उसके बाद क्या होगा, एक मूवमेंट कंसोलिडेट करने लगा। अब यहाँ पे ये मूवमेंट थी, जैसा कि मैंने कल की वीडियो में आप लोग को ट्रेंड लाइन भी बताया था कि ट्रेंड लाइन पर नजर बना के रखिएगा कि ट्रेंड लाइन के नीचे कंटिन्यू ट्रेड करेगा। देखिए देखिए ध्यान रखिए, जब मार्केट का ट्रेंड अप होना तो हमेशा प्राइस एक्शन को बनने दीजिए, आप लोग प्राइस एक्शन बनने ही नहीं देते हो। तो यहाँ पे क्या हुआ, मार्केट इसके नीचे कंसोलिडेट, इसके ऊपर कंसोलिडेट करने लगा। तो यहाँ पे एक अच्छी मूवमेंट मुझे दिख रही थी कि जैसे पचास क्रॉस करेगा एक मूवमेंट बहुत अच्छी आएगी, लेकिन ये इसके ऊपर वीक नहीं है, नौ सौ छाछठ के ऊपर निकल गया। तो यहाँ पे जो आपका एसएल बन जाता है वो आठ सौ पचास के लमसम का एसएल बना के यहाँ पे मैंने यहाँ पे एक ट्रेड लिया है, उस ट्रेड के बारे में डिस्कस करूंगा, आपको बताता हूँ। ये देखिए एक्सपीरियंस यहीं पे काम आता है कि आप समझ जाओ। अब मैं मुझे यहाँ पे ये चीज़ें समझ में आ गई, दो चीज़ ध्यान, तो यहाँ मुझे एक समझ में आ गया कि कल जो सेलर थे, जो लोग चाह रहे थे नीचे की तरफ आए, उनके लिए मार्केट थोड़ा सा आया, लेकिन उसके बाद मार्केट नीचे गया नहीं। कल वाला जो कंसोलिडेशन लेवल था उसके नीचे गया ही नहीं। मुझे उम्मीद ये थी कि अगर तैंतीस के नीचे कंटिन्यू होल्ड करता, देखिए होल्ड करने का मतलब है कि उसके नीचे पांच सात मिनट ट्रेड करे, उसके नीचे अगर ये कंटिन्यू ट्रेड करता है तो ये नीचे की साइड के मूवमेंट यहाँ वो भी ज़्यादा नहीं, पचास से साठ पॉइंट का मैं यहाँ पे व्यू लेके चल रहा था। और जैसे यहाँ पे कंसोलिडेट करने लगा तो मैंने यहाँ से पोजीशन, जो भी पोजीशन अगर आपने बनाई होगी तो हमेशा ध्यान रखना, जब बहुत कंसोलिडेशन के बाद में और खास सपोर्ट लेवल के पास कंसोलिडेशन करने लगे तो वहाँ पे थोड़ा सा अलर्ट हो जाइए। तो यहाँ पे बहुत अच्छा मूवमेंट ऊपर की साइड में मिला। चलिए मैं पहले ऑर्डर बुक दिखाता हूँ, फिर आपको चीज़ों को समझाता हूँ। सारा गेम साइकोलॉजी का है, एक्सपीरियंस का है, रिस्क मैनेजमेंट का है। मैं बार बार बोलता हूँ कि जब मार्केट का ट्रेंड अप है, अगर नीचे की साइड में ट्रेड करूंगा तो मान लो मैं अगर एक हज़ार क्वांटिटी ट्रेड करने वाला हूं तो नीचे शायद मैं दो सौ क्वांटिटी या ढाई सौ क्वांटिटी ट्रेड करूंगा, लेकिन ऊपर मैं पूरे का पूरा एक हज़ार ट्रेड करूंगा। वो कल की वीडियो में बताया था, परसों की वीडियो में मैंने बताया था। शायद वो कल वो मूवमेंट नहीं मिला, मुझे उम्मीद थी कि शायद वो मूवमेंट कल मिलेगा, मूवमेंट कल ना मिलके मुझे मूवमेंट ये आज हमें मिला है। तो यहाँ पे देखिए मार्केट अभी क्लोज हो चुका है बयालीस तिरालीस हज़ार दो सौ अट्ठाईस के आसपास। और चलिए मैं यहाँ पे अपनी ऑर्डर बुक दिखाता हूँ पहले आप लोग को, फिर यहाँ पे आके चार्ट पे थोड़ी सी और डिस्कस करेंगे जिससे आप लोग को चीज़ें समझ में आएंगी। यहाँ पे देखिए ध्यान से, यहाँ पे ध्यान से देखिए, मैंने यहाँ पे ऑर्डर बुक हमारे देखिए, यहाँ पे देखिए मैंने इसको बाइंग किया है एक बजकर बीस मिनट इक्यावन सेकंड से मैंने बाइंग करना स्टार्ट किया है। यहाँ पे हमने कॉल बाइंग की है तिरालीस हज़ार सौ की कॉल और तिरालीस हज़ार की कॉल। जैसे कि आप लोग को पता है ज़्यादातर मैं बास्केट दो ऑर्डर का बनाता हूँ बास्केट, तो उसमें तिरालीस हज़ार की कॉल और तिरालीस हज़ार सौ की कॉल मैंने ऐड की। जो तिरालीस हज़ार सौ की कॉल है वो दो सौ नौ रुपये में आई है और जो तिरालीस हज़ार तिरालीस हज़ार की कॉल है वो मुझे दो सौ अट्ठावन रुपये में यहाँ पे मिली है। क्वांटिटी मैंने बड़ी ली थी क्योंकि मैंने तीन चार दिन ट्रेड नहीं किया और मैं इंतजार कर रहा था और बहुत अच्छे लेवल पे मुझे बैंक निफ्टी वहाँ पे मिल गया, तो इसलिए मैंने क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा ट्रेड कर ली। और मैंने कहीं कंटिन्यू बताया हुआ है आप लोग को, जब मार्केट के ट्रेंड के साइड में ट्रेड करता हूँ तो मैं क्वांटिटी को लगभग लगभग अपनी पूरी क्वांटिटी ट्रेड करूंगा अगर नया ब्रेकआउट मुझे मिल रहा है। अब मान लीजिए आज ब्रेकआउट मिल चुका, कल क्वांटिटी ट्रेड करूंगा तो थोड़ी सी कम ट्रेड करूंगा, आज वाली से कम ट्रेड करूंगा। इस वही ब्रेकआउट कंटिन्यू तीन दिन चार दिन चलते जाता है तो मैं क्वांटिटी को धीरे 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 कम करते हुए जाता हूँ। हर दिन एक जैसी क्वांटिटी यहाँ पे नहीं रहती है, कुछ अच्छा ब्रेकआउट मिलता है तो क्वांटिटी ज़्यादा होती है, ब्रेकडाउन अच्छा मिलता है क्वांटिटी ज़्यादा रहती है। अगर अप ट्रेंड में नीचे की साइड का ट्रेड मिल रहा है क्वांटिटी लेस होगी, यानी वन टेन मान के चलिए वन टेन वन ट्वेंटी क्वांटिटी मैं ट्रेड करूंगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने यहाँ पे ये बाइंग किया था और एग्जिट देखिए यहाँ पे कितना एग्जिट मैंने किया, एग्जिट किया मैंने तीन बजकर छः मिनट पे, मैं थोड़ा सा जल्दी एंट्री एग्जिट मैंने कर लिया है। कुछ क्वांटिटी मेरे पास इसकी अभी होल्ड है, ध्यान रखिएगा कुछ क्वांटिटी मेरे पास इसकी अभी भी होल्ड है, दोनों की ही थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी होल्ड है। अब इतनी क्वांटिटी होल्ड है ना कि अगर ये मंडे के सेशन में जीरो ओपन होगा ना तो भी मेरा लॉस नहीं होगा, ये ध्यान रखिए। अगर ये मंडे को जीरो ओपन होगा, ये सॉरी तिरालीस हज़ार की कॉल अगर ये जीरो ओपन होगी ना तो भी मेरा आज का प्रॉफिट खत्म नहीं होगा, इतनी क्वांटिटी मैंने होल्ड की हुई है। तो यहाँ पे देखिए तीन बजकर छः मिनट में मैंने एग्जिट करना स्टार्ट किया है, दो सौ बहत्तर जो दो सौ एक वाला था दो सौ बहत्तर में और जो दो दो सौ वाला था वो तीन सौ चौंतीस में, तीन सौ पैंतीस में यहाँ पे मैंने इसको एग्जिट किया है। तो काफ़ी अच्छा मूवमेंट यहाँ पे देखिए तीन सौ सैंतीस, तीन सौ बहत्तर में ये एग्जिट हुआ है। यहाँ पे देखिए तीन सौ सैंतीस, तीन सौ बहत्तर में, तो क्वांटिटी काफ़ी अच्छी खासी क्वांटिटी मैंने ली हुई थी। तो बहुत ज़बरदस्त जो तीन चार दिन मैंने ट्रेड नहीं किया था वो मैंने एक ही दिन ट्रेड किया और वो सारा ट्रेड अच्छा खासा मुझे मिल गया। और मुझे उम्मीद थी कि अगर ये पचास के ऊपर निकल गया, तिरालीस हज़ार पचपन के ऊपर निकलेगा तो यहाँ से बहुत अच्छी मूवमेंट मिलेगी, शायद वो दो सौ भी चला जाए, तीन सौ भी चला जाए, साढ़े तीन सौ पॉइंट भी चला जाए। मुझे ये उम्मीद थी कि एक बहुत अच्छा मूवमेंट यहाँ पे देके जाएगा, क्योंकि कल के जो ऑप्शन राइटर थे और आज के ऑप्शन राइटर, उनको ये कॉन्फिडेंस हो गया होगा जो कॉल राइटर होंगे कि शायद मार्केट तिरालीस हज़ार के ऊपर ना निकल पाए। और जैसे ही तिरालीस हज़ार के ऊपर देखिए जो चीज़ें संभावना है कि ये ना हो पाए, अगर मार्केट वही कर देना तो प्रॉफिट वहां पे ज़्यादा बनता है। तो सबको संभावना थी तिरालीस हज़ार के ऊपर मार्केट निकलेगा नहीं, और मुझे ये उम्मीद थी कि अगर ये पचपन निकाल दिया तो बहुत अच्छा मूवमेंट यहाँ पे देगा और बहुत ज़बरदस्त मूवमेंट यहाँ पे बैंक निफ्टी ने दिया, तो जिससे मेरा प्रॉफिट बहुत अच्छा यहाँ पे प्रॉफिट हुआ। मैं बार बार यही चीज़ें समझाता हूँ कि थोड़ा सा कॉन्फिडेंस रखिए, अपने आप पे बिलीव रखिए। देखिए आवाज़ भी बैठ चुकी है। अभी मैं एक वीडियो और डालूंगा तो उस वीडियो को भी, एक वीडियो और कल डालूंगा सुबह, उसको जरूर देखिएगा, और एक वीडियो संडे को डालूंगा उसको जरूर देखिएगा। देखिए जब तक आप वीडियो को देखेंगे नहीं, उसको सीखेंगे नहीं, समझेंगे नहीं, तब तक प्रॉफिट नहीं मिलेगा। और मेरी एक बात हमेशा ध्यान रखना, सीखना है आप लोग को। जब तक आप सीखने के लिए दो तीन साल नहीं दोगे ना, आप प्रॉफिट लॉस सिर्फ देखते रहोगे, तब तक आपका कुछ भी पैसा यहाँ पे बनने वाला नहीं है। तो आपको सीखना पड़ेगा। अगर सीखने के लिए आप टाइम दे रहे हो तो, तो मार्केट आपको देगा, नहीं तो मार्केट यहाँ पे आपको कुछ भी देने वाला नहीं है। अब यहाँ पे देख लीजिए तिरालीस हज़ार नौ सौ साठ जो बयालीस हज़ार नौ सौ साठ वाला लेवल था, वो लेवल क्यों था, वो लेवल मैंने क्यों डाला था कि इसके नीचे ही बैंक निफ्टी वीक है। वो लेवल इसलिए था क्योंकि ये जो कल का जो ब्रेकआउट इसने लास्ट मोमेंट पे दिया था ना, यहाँ पे एक लेवल को ध्यान से देखिए, ये, ये वाले जो सुबह एक हाई बना के गया, मतलब मार्केट नीचे आया और एक हाई इसने साठ के आसपास बनाया, उसके बाद फिर से नीचे आके कंसोलिडेट करने लगा। कल के सेशन में, लास्ट वाले सेशन में ओपनिंग मूव में यही हाई इसने लगाया था, आज भी इसने एक हाई लगाया तो उसी हाई के आसपास गया। फिर मुझे उम्मीद थी कि साठ के नीचे है तब तक तो थोड़ा बहुत वीक है, वीक भी क्या पचास साठ पॉइंट का मैंने वो टारगेट बताया था, लेकिन ऊपर की साइड में नौ सौ साठ जब कंसोलिडेट करने लगा तो देखिए एक बजे की कैंडल ये है और यहाँ पे मैंने पोजीशन बनाई, मैंने पोजीशन एक बजकर छः एक सात आपने देखी होगी, तो यहाँ पे मैंने पोजीशन बनानी स्टार्ट की थी और इसके बाद धीरे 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 करके निफ्टी, बैंक निफ्टी ऊपर की साइड में गया, मैं पोजीशन को होल्ड कर, देखिए जब नौ सौ साठ निकाल दिया ना तो फिर मुझे यहाँ पे डर नहीं। अब तिरालीस हज़ार के पास तो वो लोग डरेंगे जो कॉल राइटर है, मुझे डरने की जरूरत नहीं, क्योंकि उन्होंने यहाँ से शॉर्ट किया, यहाँ तक आया, मार्केट फिर से इसी लेवल के आसपास आया, तो अब हमें डरने की जरूरत नहीं है। अब जो कॉल राइटर है वो डरेगा क्योंकि उसको अब नुकसान होगा। ज्यादातर उन्होंने क्या पोजीशन बनाई है, यहाँ पे देखिए मार्केट दो घंटे तीन घंटे इसी जोन में, मैं बार बार बोलता हूं अगर मार्केट दो घंटे तीन घंटे की रेंज को ब्रेकआउट करता है ना तो कॉल बायर को नहीं डरना चाहिए, कॉल राइटर को हमेशा डरना चाहिए अगर उसके अपोजिट मार्केट जा रहा है तो। यहाँ पे अगर कॉल राइटर कॉल राइटर यहाँ पे डरेगा ऊपर की साइड में, अगर ये नीचे जाता तो यहाँ पर जो पुट राइटर थे वो नहीं डरते, उन्हें पता था कि ये सपोर्ट है, हर पचास पॉइंट साठ पॉइंट पे सपोर्ट है। ऊपर की साइड में ये था खुला आसमान तक, जैसे इसके ऊपर निकलेगा मार्केट बहुत अच्छा मूव किया और मार्केट ने वही किया। और देखिए यहाँ पे जैसे इसने इस लेवल को क्रॉस किया, ये कितने मिनट, पाँच, पाँच, दस, पंद्रह, यानी पंद्रह मिनट में ही मार्केट ने यहाँ पे तीन सौ पंद्रह बीस मिनट के अंदर में मार्केट ने तीन सौ पॉइंट का मूव यहाँ पे कर दिया। अगर यहीं पे कहीं पे अगर ये दो बजे के लमसम आता ना तो ये चार सौ चौवालीस भी आज ही टच करता, लेकिन टाइम नहीं था। अब टाइम बचा नहीं तो जो टाइम मिला उतने लोगों ने कवर किया। अगर यही टाइम बचता ना तो और शॉर्ट कवरिंग आती और ये और ऊपर ये चार सौ चौवालीस के पास में जाता। तो अब कल की वीडियो को आप मंथली वीडियो को जरूर देखिएगा, निफ्टी और बैंक निफ्टी की बहुत चीज़ें समझ में आएंगी। आप लोग शायद मंथली और वीकली वीडियो को ना आप लोग उतनी वेटेज देते नहीं हो जितनी देनी चाहिए आप लोग को, क्योंकि मंथली और वीकली एक लंबे टारगेट बताता है और लंबे टारगेट हमें डर नहीं लगता है। फिर इंट्राडे में सौ पॉइंट डेढ़ सौ पॉइंट के करेक्शन को हम समझ जाते हैं कि ये करेक्शन है, यहाँ पे बाई ऑन डिप है। मैं कंटिन्यू बोल के हुए आ रहा हूँ कि बाई ऑन डिप ही आप रहो। हाँ, अगर सेल की अपॉर्चुनिटी मिलती है तो क्वांटिटी आपकी वन टेन करो। अगर आप सौ क्वांटिटी बाइंग में करते हो ना तो दस क्वांटिटी सेल करने का एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ, ऐसा मत बोलने लगना कि भाई लॉट साइज तो पच्चीस का है तो दस कहाँ से लूंगा। एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ कि वन टेन ही आप शॉर्ट कर सकते हैं यहाँ पे। और ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारा लर्निंग ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। लर्निंग ग्रुप के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस लिंक के जरिए जाके आप Zerodha, Angel Broking, Upstox, Lion Blue, Fire, ICICI Direct में किसी एक के साथ डीमेट अकाउंट ओपन करके आप हमारा लर्निंग ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करते रहिएगा और कल की वीडियो को जरूर देखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।